आज बनेगा पैरी पैरी सॉस जो के बहुत मज़िदार होता है और आप इसको बना के सेफ करके भी रख सकते हैं और जब चाहें ट्राइ करें तो आईए बिस्मिल्ला करते हैं नुँन से लिए पैरी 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 सॉस बनाने के लिए सबसे पहले मैंने एक बिलले लीज़ ए चीके अब इसके अंदर डालेícios जाल जालें के एक चोटी रेड बल पैपर उप है शेमला मिर्च हो टालेंगे इसके बाद मैं उसके ऐंदर डाल रही हूँ चार वाली पांच हो यह ले सकते हैं इसके बाद मैं इसके अं ensuite डाल रही हु आप चाहें तो मैट Vishay डाल सकते हैं मैं एक में अची में साइस सब्सक्राइब स्द Алु Perm viewing मैं ये इसके बाद मैंने कुछ मिर्चे ली एक तो तीन अधवर दो हरी मिर्चे ली हैं इसके बाद हम इसमें एक अध़ लैमन स्क्वीज लालेंगे इसके बाद मैं इसमें 3 टेबल स्पून वाइट मेंगर डालूंगी अब मैं इसमें डाल रही हूं 1 टेबल स्पून ग्रश्ट ब्लैक पेपर 1 टेबल स्पून के करीब मैं इसमें शुगर डाल रही हूं 1 teaspoon garlic powder, तोड़ा सा कम औरिगानो फ्लेक्स. 2 tablespoon paprika powder, यह दूस्रा tablespoon डाल रहे हूँ, आप मैं दाल रही हूँ 1 tablespoon चिली फ्लेक्स, 2 टेबल स्पून मैं इसमें hot sauce डालूंगी 1 टेबल स्पून मैं इसमें नमक डाल रही हूँ और half cup के करीब मैं इसमें oil डाल रही हूँ अब इन सब चीजों को डालने के बाद हम इसको blend करेंगे अच्छे से यह देखिए ब्लेंड कर लिया मैंने इसकी कंसिस्टेंसी देख लीजे आप कैसी है यह देखिए हमारा पेरी-पेरी सॉस जो है वो रेडी हो गया है इसकी सबसे बात यह है कि आप इसे एक से दो महीने के लिए एर टाइट कंटेनर में रख कर सकते हैं और जब चाहें आप इस सॉस को निकाले और आपको चिकन में करना है यूज या बीफ में करना है अपिस सॉस यूस करके फ्राइट करी चिकन को बहुत ही जबरदस टेस्ट आएगा यह थी विवर्स बहुत ही बहुत ही जबरदस्त पेरी-पेरी सॉस की रेसिपी बहुत ही मजे का बनता है ट्राइए ज़रूर की जिएगा वीडियो कर दीजे फिर आउंगे एक नहीं रसिपी के साथ तब तक लिए अपना बहुत ख्याल रखिएगा अलाह फिस